नमस्कार, जय हिंद। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एक इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि Jammu and Kashmir board of school education की तरफ से आ रही है। आपको यहाँ पे मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि आज JKBOSE के द्वारा एक नोटिफिकेशन निकाल के इस बात की क्लैरिफिकेशन दे दी गई है कि डेट्स निकाल दी हैं schedule for online submission of registration return in respect of class ninth. Class ninth का जो आरआर फॉर्म है वो ऑनलाइन कब से फिल किया जाएगा, उसके लिंक कब से लाइव होगा, उसकी फ़ी डिटेल स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, सारी जानकारी इस नोटिफिकेशन में JKBOSE ने दी है, जिसे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम एकेडमिक सेशन की बात करें 2022-24 of Jammu division, Jammu division के बोथ जोन, चाहे हम summer zone of Jammu division की बात कर लें, winter zone of Jammu division और इसके साथ साथ Including Leh, सबके लिए जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जहाँ पे रहने वाली है। तो जहाँ पे आप देखेंगे कि जहाँ पे क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स को खुद अपनी जो रजिस्ट्रेशन रिटर्न है उसे अप्लाई करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर हम एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना देंगे। सबसे पहले आप इस इन्फॉर्मेशन को देख लें। Online registration process for the student who are currently, जो कि इस समय हमारे क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हैं, currently class ninth academic session 2022-24 in affiliated academic institutions of Jammu division shall available through JKBOSE website. तो आप JKBOSE की ऑफिशियल वेबसाइट से अपना रजिस्ट्रेशन रिटर्न जो आरआर फॉर्म है उसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या प्रोसेस जहाँ पे रहने वाला है, सबसे पहले जहाँ पे आप देखेंगे serial number, submission of registration return by on roll eligible student class ninth for academic session, जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। प्रिस्क्राइब्ड फ़ी जहाँ पे JKBOSE के द्वारा जो रखी गई है वो फाइव हंड्रेड एटी रुपी रखी गई है। इसके लिए जो लिंक्स लाइव हो जाएंगे JKBOSE की ऑफिशियल वेबसाइट से वो ट्वेंटियथ ऑफ अक्टूबर, बीस अक्टूबर से लिंक लाइव हो जाएंगे और थर्ड नवंबर तक विदाउट लेट फ़ी आप अपना जो आरआर फॉर्म है उसे आप फिल कर सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली आप थर्ड नवंबर तक अपना आरआर फॉर्म नहीं फिल करेंगे तो फोर्थ नवंबर से आप अपना आरआर फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको फ़ी जो पे करनी होगी वो सिक्स हंड्रेड फोर्टी फाइव पे करनी होगी और उसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो थर्टीथ ऑफ नवंबर रहेगी। मान लेते हैं कि आप थर्टीथ नवंबर तक भी अपना आरआर फॉर्म नहीं फिल करते हैं, फोर्टीथ नवंबर से भी लिंक लाइव होगा, लेकिन जो फ़ी होगी वो आपको सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फाइव पे करनी होगी। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक लिंक लाइव रहेगा। सेम इसी तरह से ट्वेंटी फोर्थ नवंबर से लेके थर्ड दिसंबर तक आप अपना रजिस्ट्रेशन रिटर्न फिल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो फ़ी है वो भी बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि आरआर फॉर्म को फिल करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, गाइडलाइंस एक स्कूल के लिए या स्टूडेंट्स के लिए, वो क्या रहने वाली हैं। सबसे पहले जहाँ पे बताया गया है स्टूडेंट या स्कूल को विजिट करना होगा, जहाँ पे JKBOSE का यूआरएल दिया गया है W W dot J K Bose dot N I C dot in. आपने गूगल से इस यूआरएल को सर्च करना है और JKBOSE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा जहाँ पे नाइन्थ क्लास का आरआर का, आपने उसे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपने अपना जो आरआर फॉर्म है वो आपने प्रोसेस करना है। इसके बाद जहाँ पे बताया गया है कि जो डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं जिनके फोर्टी परसेंट जो डिसेबिलिटी है तो उनकी जो फ़ी होगी वो एग्जेम्प्ट होगी। ऐसे में आपने अपना रजिस्ट्रेशन रिटर्न फॉर्म फिल करना है, उसका प्रिंट आउट लेके अटेस्टेड करना है अपने स्कूल के हेडमास्टर से। नेक्स्ट आपने उसे JKBOSE की जो नियरेस्ट ब्रांच है वहाँ पे आपने उसको सबमिट करवाना है। स्टेप नंबर डी में इस बात की क्लैरिफिकेशन भी दी गई है, जहाँ पे आप देख सकते हैं ओनली those students जो कि क्लास नाइन्थ एकेडमिक सेशन 2022-24 के लिए आरआर फॉर्म फिल करने के एलिजिबल हैं, जिनकी भी एज 14 प्लस हो रही है, उनकी 14 प्लस एज कब होनी चाहिए, फर्स्ट डे ऑफ मई 2024 तक उनकी जो एज है वो 14 प्लस होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे जो स्कूल को कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं वो भी आप जहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे रहने वाला है, आप जहाँ पे देख सकते हैं the head of the all the concerned institutions shall ensure the candidate who is are already registered, जो पहले से JKBOSE पे रजिस्टर्ड हो चुके हैं वो री रजिस्ट्रेशन ना करें। तो इसके रिगार्डिंग जहाँ पे JKBOSE के द्वारा एक ईमेल जारी की गई है, अगर किसी भी प्रकार की कैंडिडेट या स्कूल के मन में कोई क्वेरी है तो आप इस ईमेल पे ईमेल करके अपनी क्वेरी भी क्लियर कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस जो रहने वाला है computer cell I T S S at the rate Gmail dot com. तो इस तरह से आप देख सकते हैं आज की डेट में JKBOSE के द्वारा इस नोटिफिकेशन को निकाला गया है। तो एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। इसी तरह की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप मेरे चैनल के टच में रह सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हों उनकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक पहुँच रहे। Thank you, thank you watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।